नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, इस समय तुर्की की जनता भारतीय वायुसेना के पायलटों को लेकर गुस्से से आग बबूला हो चुकी है और इसका कारण है मेहमतीक बस्टर्स। क्या है मेहमतीक बस्टर, ये तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बैकग्राउंड स्टोरी जान लीजिए ताकि सारा मामला आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए, इस पूरे मामले की शुरुआत हुई थी अब से कुछ समय पहले। आपको याद ही होगा कि मैंने आपको खबर दी थी कि तुर्की पाकिस्तान का बहुत ही ज़्यादा समर्थन कर रहा है। तुर्की के जो राष्ट्रपति हैं रेचेप तैयब अर्दोगान, वो यूनाइटेड नेशन में कश्मीर का मुद्दा बार बार उठा रहे हैं और साथ ही जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज है ओआईसी, वहां पर भी कश्मीर का मुद्दा तुर्की सबसे ज़्यादा उठाता है पाकिस्तान के बाद। और इसीलिए तुर्की पिछले कई सालों से भारत के लिए एक चिंता का सबब बना हुआ है। भारत काफ़ी लंबे समय से तुर्की की नस दबाना सोच रहा था और भारत ने ये नस अब से कुछ महीने पहले दबाई भी, जब मैंने आपको बताया था कि भारत अब क्या कर रहा है कि तुर्की के जितने भी कट्टर दुश्मन हैं, जैसे कि अर्मेनिया हो गया, ग्रीस हो गया, इजिप्ट हो गया, इन सभी के साथ मिलिट्री कोऑपरेशन बढ़ा रहा है और तुर्की की घेराबंदी कर रहा है। इसी प्रोसेस के तहत तुर्की के कट्टर दुश्मन अर्मेनिया को भारत ने पिछले एक साल में कई सौ मिलियन डॉलर के हथियार भी दिए हैं ताकि अर्मेनिया तुर्की के खिलाफ मजबूत हो सके। लेकिन इसका जो दूसरा प्रोसेस था वो भारत ग्रीस के साथ कर रहा था। दरअसल भारत ने तय किया था कि हम ग्रीस के साथ एक बड़ा मिलिट्री युद्धाभ्यास करेंगे, ना सिर्फ ग्रीस की नौसेना के साथ बल्कि ग्रीस की वायुसेना के साथ भी। और हाल ही में भारत ने ये युद्धाभ्यास कंप्लीट कर लिया है जो 18 अप्रैल से लेकर 28 अप्रैल तक हुआ था और इसका नाम था इनोसियोस 2023 और इसमें भारतीय वायुसेना ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। लेकिन अब इसके बाद तुर्की में एक बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट हो गई है। दरअसल हुआ ये कि इस पूरे युद्धाभ्यास की एक फोटो तुर्की में वायरल हो गई जिसमें भारतीय वायुसेना का जो एक एयरमैन था वो ग्रीस की वायुसेना के एक बड़े कमांडर के साथ हाथ मिला रहे थे और उसी फोटो में सबकी निगाह गई भारतीय वायुसेना के जो एयरमैन के बाजू पर। दरअसल वहां पर एक बैज लगा हुआ था, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। ये रही वो फोटो जिसको लेकर कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई है, जिसमें भारतीय सैनिक आपको ऑरेंज कलर के कपड़ों में दिख रहे होंगे। इनकी आप बाजू पर थोड़ा बारीक नजर डालिए, आपको कई सारे बैच के साथ एक गोल्ड कलर का बड़ा सा बैच दिख रहा होगा। मैं आपको एक जूम पिक्चर भी इसकी दिखा देता हूं, स्क्रीन पर आप देखिए, ये रहा वो बैच और इसका नाम है मेहमतीक बस्टर बैच। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये बैच भारतीय वायुसेना का नहीं है, ये बैच है ग्रीस की वायुसेना का। दरअसल ग्रीस की वायुसेना में भी मिराज 2000 नाम के लड़ाकू विमान शामिल हैं और बताया जा रहा है कि जो ये भारतीय एयरमैन हैं ये भी ऑपरेट करते हैं भारत के अंदर मिराज 2000 लड़ाकू विमानों को। तो एज अ ऑनर यानी कि सम्मान में ग्रीस की वायुसेना ने भारतीय वायुसेना के इन एयरमैन को ये बैच लगाने को दिया और भारतीय सैनिकों ने भी इस सम्मान को स्वीकार किया और इस बैच को लगा लिया। लेकिन अब आप कहोगे कि बैच है ग्रीस की वायुसेना का, लगाया भारतीय वायु सैनिकों ने है, तो इससे दिक्कत तुर्की को हो क्यों रही है? तो इसका कारण यह है कि ये बैच बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। स्पेशल इसलिए क्योंकि इसे एक बहुत ही खास इवेंट के बाद क्रिएट किया गया था। इवेंट ये था कि महमतीक में एक बहुत ही बड़ी बैटल हुई थी तुर्की और ग्रीस की। इस बैटल में ग्रीस के मिराज 2000 लड़ाकू विमानों ने तुर्की की वायुसेना को बुरी तरीके से धूल चटाया था। इतनी बुरी तरीके से कि आप समझ लो तुर्की की वायुसेना में माहौल धुआं धुआं कर दिया था। और उसी के बाद से इस बैच का निर्माण हुआ जिसे नाम दिया गया मेहमतीक बस्टर बैच। और आप बस इतना समझ लीजिए कि 16 दिसंबर 1971 की ये फोटो देखकर, जिसमें पाकिस्तानी सेना भारतीय सेना के सामने सरेंडर कर रही है, इस फोटो को देखकर पाकिस्तान की सेना और जनता जितना चिढ़ती है, ठीक वैसा ही तुर्की में भी होता है मेहमतीक बैच की फोटो देखकर। और इसीलिए स्क्रीन पर आप देखिए, तुर्की में सोशल मीडिया पर या तमाम टीवी चैनलों पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा है कि भारत ने ये मेहमतीक बैज अपने वायु सैनिकों को लगाने दिया। और कई लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अब हम पाकिस्तान को सपोर्ट करेंगे भारत के खिलाफ। इसका मतलब पता है क्या है? वो ये कि अब से एक साल पहले भारत ने तुर्की की नस दबाने के लिए जो चाणक्य नीति अपनाई थी वो काम कर रही है, क्योंकि अगर आपका दुश्मन आपकी किसी चाल से बिलबिला रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका तीर ऑन the spot बिल्कुल निशाने पर लगा है और बस इसी तरीके से हमें आगे बढ़ते जाना है। हालांकि इस पूरे मामले पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। Thank you very much for watching video.